गुद मारेंग स्टुड़ाट कल की वीडियो में हम लोग ने टेक्सबुक में से 4.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चल नमबर 1 किया दूँड़ाएं स्टुड़ाट जितने भी प्रेक्टीकल प्रोब्लेम है वो सारे प्रेक्टीकल प्रोब्लेम हम लोग एक साथ में चैप्तर के एंड में करेंगे बिल्स कभाई पहले एक्वेश्चन और प्रोब्लेम सारे क्या होगी एक साथ में आ जाएगा अब जरा आप अपनी टेक्स्ट बुक के अंदर, पेज नमबर 74 निकालोंगे, 74 नमबर का पेज निकालों, भटा भट, निकाला 74 पेज, एक्जाम्पल नमबर 3, फाइट दरूट अप इक्वेशन, 2X स्क्वेर माइनस 5X प्लस 3 इस इक्वार टू जीरो, बाइट हेक्टर आईजेशन, ये सम आप फूद कर सकते हैं, विद्दम सिंपल सम हैं, स्प्लिटिंग मेथड से करना हैं, कल हम दे बहुत सारे सम किये थे, अ एक्जाम्पल नमबर 4, HW में करोगे, 5 नमबर अभी में कराता हो, फिर 4.2 एक्सरसाइज निकालो, उसमें पेशन नमबर 1 में, 1st and 2nd आप लोग HW में करोगे, 3rd, 4, 5 में कराता हो, और ब्रेक्टिकल प्रब्लेम तो लास्ट में करेंगे, तो स्टूदन, पेज नमबर 75 के उपर वापी जाएंगे, एक्जाम्पल नमबर 5, फाइंड रूट अग्वाडेक्टिक एक्वेशन, 3X स्क्वेर, 3X स्क्वेर, माइनस 2 रोट 6X, प्लस 2, इस इक्वाल टो जेरो, स्टूदन, खरेक्विडियों में बोल रहा हो, आज भी बोल रहा हो, जो भी रूट वाले सम है, तो आप 2, 3, 3 बार प्रेक्टिस खरोगे, तो आपको एक्जाम्पल में सम आएंगे, तो प्रोब्लेम नहीं रहेगा, अब यापर हमें सिर्ख क्या दिया है, वैं, फाइल रूट अग्वाडेक्वेशन, तो इसके लिए आप फेक्टराइजिश मेथड भी यूज कर सकते हो, और सेकंड नमबर, जन्रल फॉर्मिला मेथड भी यूज कर सकते हो, समझ गए न स्कूलर, कभाई फेक्टराइजिशन और जन्रल फॉर्मिला, बड़ सपोजितर लिखा हो, कभाई फेक्टराइजिशन मेथड, तापको फेक्टराइजिशन मे इक्वेशन यारी कि दोनों में से अभी दूसरी मेथड तो मैंने आपको सिखाई नहीं है बट पेपर में ऐसे आए ताप कोई भी मेथड कर सकते हो प्लिया है बट सबसे वर्ड़ हो थेक्ट्रालेशन करना पद हो या पर स्पीडि करके करना पद चालिओ या पर स्टीडि मेथड से करते हैं जरण पote इस कारते हैं इस हम हिपके के बद एकशिक से हमम है या करके लाना है से आएगा तो ज़रा पेरेगेजर करो एक्सलेट अपपिशन कि नग 3 और लाश्ट कॉन से को 3 तुजार कॉन सा होगा वैज 6 और अब 6 सा स्प्रिटिंग करो एडिशन करने से 2 रूट 6 आए तो इसका स्प्रिटिंग मों सा कर सकते हम नों रूट में लाना हो तो कल मैं आको बोला था रूट वाला ही आपको स्प्रिटिंग लेना पड़ेगा जार कि क्या लेना पड़ेगा वैज रूट 6 मैं रूट 6 अब यह दोलों का प्लस करो देखो वर रूट 6 वर रूट 6 अदिशन करोगे कितना हो जाएगा तो चलो यह से इसका स्प्रिटिंग क्या है गाए गाए 3x2 माइनस रूट 6x माइनस रूट 6x प्लस 2 इस एक्वाल तो 0 चलो यह दो तो इससे पॉमन कैसे निकालेगी तो चरा दिको यहाँ पर आपके पास 3 है त क्या रिख सकते हो रूट 3 मृटीप्लाइब रूट 3 स्टुड़ा किया साइड में लिखना क्योंकि मैंने के बाद दो मैंने के बाद फूप उपन परोगे तो पता चलेगा कैसे पॉमन निकला था यह रूट 6 है तो रूट 6 के बढ़े हैं आप क्या लिख सकते हो रूट 3 म निकलेगा तो ब्रेकेट के तरक्त क्या है रिया से 1 रूट 3 चला कि ही रूट 3 एक्स माइनस रूट 2 बचा शुड़त यह से क्या बचा रूट 3 एक्स और यहा पर क्या पूश्ता है रूट 2 सेम यह दुरूरे से कॉमन भी का लो चला रूट 6 के हेक्टर ताहियार है यह पर ओधो का को क्या करना पड़ेगा भए है रूट टो मतिप्लार स्पाइब दोनों के इंदर कॉमन कौले है रूट 2 को मैने यह पासे पामन क्या ली दालोंगेस माइनस रूट तो ब्रेकेट टेएंदर मैं रूट 3 3x minus root 2 is equal to 0 हो गया factorization चलो इसके factor लिएक्टे तो factor कौन से आएंगे root 3x minus root 2 दूसरे फ्रेगेट में root 3x minus root 2 is equal to 0 दोरो factor सेम आए तो चलो गया बहेंगे root 3x minus root 2 is equal to 0 याबर root 3x minus root 2 is equal to 0 देर्पोर x is equal to root 2 upon root 3 याबर भी क्या एक्राइब और x is equal to root 2 upon root 3 यादे कि जब दोलो स्केटिंग सेम हो इतना समदलो दोलो स्केटिंग सेम हो तो वो आपकी polynomial perfect square trinomial होगी perfect square trinomial का बटक क्या होता है a square plus 2ab plus b square यादो a square minus 2ab plus b square नाइपकी polynomial होगी clear लिपडा रहो चलो भी रागे बड़े चलो 4.1 exercise में जाए 1 नमबर 2 नमबर आपको खुद करना है थर्ड नमबर करें जिदने भी root वाले सम है उनको आप IMP कर दो गिया आपकी नजरीं के उपर जाए रहे चलो थर्ड नमबर करते हैं कभाई root 2 x square plus 7x plus 5 root 2 is equal to 0 चलो परे नजर करो plus plus addition करके लाडा में तो क्या करोगे परे ये दोनों का multiply करो देखो root 2 और 5 root 2 का multiply करो कितना हो जाएगा परे तो देखो root 2 multiply root 2 means 2 और 2 5 जा कितना होगा परे 10 वो 10 का स्विदी गरो 7i कितना हो जाएगा तो 5 और 10 हो गया अब यही आनका स्विदी में देखो 5 plus 2 करो 7 हो जाएगा तो इसका स्विदी क्याना हो जाएगा जाएगा तो ब्रेकेट में क्या है तो रूट 2 x plus 3 चलो यहां पर देखो यह 2 है और यह वाला root 2 है तो 2 और root 2 में से common क्या निकलेगा बैए तो root 2 common निकलेगा अभी मैंने सिखाया बैए तो क्या होता है root 2 multiply root 2 और root 2 तो दोनों में से common क्या निकला root 2 तो ब्रेकेट में क्या बचेगा तो root 2 x plus 5 बचेगा is equal to 0 दो फेक्टर आए आपके root 2 x plus 5 दूसरे ब्रेकेट में x plus root 2 is equal to 0 therefore यहां पर first answer क्या बनेगा बैए x is equal to plus 5 देटो minus 5 और root 2 पर यहां पर x is equal to क्या बनेगा बैए minus तो root 2 ओगेदों answer यह सम आपको आने मीन चेहिए क्या लाइड़ाई बनागे एक्या आपको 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 है झाल वो गया स्कुड़ा है चाल उसका थर्ड नंबर खरें पोर नंबर खर दिये 2x2 minus x plus 1 upon 8 is equal to 0 चाल अब यापर क्या करेंगे प्रेक्षन आये तो चिंदा करने की नहीं है पहले 1 upon 8 है तो एट को गायब करेंगे दो टो एट को प्रॉस मृंटिप्लाइब करो तो टो यह दोनों को मैंटिप्लाइब होगा और जी नीचे बहुंक एंगर 0 को मैंटिप्लाइब होगा और इसको गायब हो जाएगा बराबरे तो 8 को यह दोनों को मंटिप्लाइब करो तो क्या है आए 16x2-8x प्लस वर देखो सभी के अपॉटमें 8 आएगा वो 8x0 के साथ में मंटिप्लाइब हो जाएगा तो क्या हो जाएगा जीरो हो जाए लिया शुटर अब जरा नजर करो अब जोड़े आप बड़े मन चुते हो अभी मैंने आपको बताया अगर दोनों स्प्लिटिंग सेन आए तो वो आपकी परफेक्ट स्वेर ट्राइडूमियल होगी यहाँ पर आपको एडिशन करके लाना है चलो 16 बज़ा कितना होगा 16 वो 16 का स्प्लिटिंग खरो कभे एड करने से कितना आए वह एक आए तो वह 16 का स्प्लिटिंग कौनसा होगा फोर फोर जाप जरा समझो डाइरेक्ट कर दोगी जिरो मार्क मिल जाएगा मैं जो बोल रहा हो आप बड़े हो चुके हो जो मैथर बनती होगी वो मैथर से काम खरना पड़ेगा आप लोगो को स्प्लिटिंग कर डालोगे तो गलत ह ढ़त हों जायेगा आपको समने को खास सुनु कट बढ़े होलोगो को स्प्लिटिंग कर आप या पर किश्प्लिटिंग करते हैं दो लोग है या फोर फोर जाब यहां पर आप प्रेक्ष प्रेक्ष रखोगे और आंसर लाओगे आंसर तो आ जाएगा बड़ आपकी मेथड गलग होगी यहां के एक्जामिलर के उपर फिर डिपेंडेबल है अगर इसकी इच्छा होगे जो 0 मार्ग भी दे सकता है तो जहां पर परफेक्ट स्वेर ट्राइ ट्राइनोम्यल है एडिशीन वाले में निन आ सकती है कबहें A2P2 AB2 ABD2 या तो A2-2AB2 ABD2 पता कैसे चलेगा कबहें इस इसे स्वेर इसने का स्प्रिफिल्म Lewya8 लाना है 4 4 जा 4 plus 4 8 हुआ, दो दो स्प्रिदिलिंग सेम आये, तो परफेंट स्वेर थीनोमियन, बराबरे, तो उसका स्प्रिदिलिंग ने तरना, क्या करेंगे, जारे, स्कार के 2 इसकार का स्वेर इसकार में, स्प्रिदिलिंगे, 4 जारे, दो स्प्रिदिलिंगे, पर्स्केर स्वेर खेंगे, स्क्वेर माइनस तू एबी प्लस बी स्क्वेर यारिक देखो 16 ए तो 4x ब्रेकेट मार्ट स्क्वेर माइनस तू एबी आपके फूर अपना है फस्ट और लाश्ट रम का स्वेर होगे है तो इसके फेक्टर कौन सा आएगा 4x-1 ब्रेकेट मार्ट स्क्वेर इसके दो फेक्टर बने के फिर लाश्ट में लिखोंगे 4x-1 4x-1 is equal to 0 square है इसका मतलब क्या बना ये दो फेक्टर है दो लो सेम फेक्टर therefore क्या मनेगा गई x is equal to 1 upon 4 और x is equal to 1 upon 4 दो लो सेम फेक्टर आए समझ गए तो जावब क्या बाटे है जब इस करते है तो समसे पहले एडिशन करके लाना हो तो आप समसे पहले परफेंट स्क्वेर ट्राइलोमियल के पारेंगे सोचोंगे, दोनो स्प्रिडिंग सेम आए, तो इसी मेठोड से जाना, अगरा स्प्रिडिंग खड़ा लोग दे, बराबर है, अगर एग्जामिटर कहुछा लगा तो मार्क दे सकता है, बना जिरो भी दे सकता है, चलो, नेक इसी को अल्टू जीरो, चलो, जना नजर करो स्टुगर, हंड्रेड वंजा हंड्रेड, हंड्रेड का स्प्रिडिंग करो 20 आए, एदिशन करने से, 10 तेन जा हंड्रेड, 10 प्लस 10, 20 होगा, दोलो स्प्रिडिंग आपके सेम आगे, आगे दिनी आगे, स्प्रिडिंग सेम तो क्या होगा स्टुडल, पर्फेक्ट स्प्रिडिंग इवाद जेतर से जाना पड़ेगा, यहाँ पर क्या दिखेंगे, 10x ब्रेकेट पार स्क्वेर, minus 2, into 10x, into 1, plus 1, ब्रेकेट पार स्क्वेर, is equal to 0, चलो, जना दिखेंगे, 10x minus 1, ब्रेकेट पार स्क्वेर, is equal to 0, देरफोर ऐसे दो फेक्टर लिएक सकते हैं, ब्रेके, 10x minus 1, 10x minus 1, is equal to 0, देरफोर, x is equal to, क्या बनेगा, ब्रेके, 1 upon 10, ब्रेके, 10x minus 1, 10x minus 1, is equal to 0, therefore, x is equal to, 1 upon 10, दो आंसर से आये, प्लियर है? चलो, इसके practical problem तो हम लोग बाद में करेंगे, student, अब इसके बाद में, completing square, तो इस present year में, आपके course में से निकाल दी दे, चलो, वादी एक स्वाम है, इसके करते हैं, हम लोग, मराबरे विल्को के आप लोग question, 2x square, minus 2 root 2x, plus 1, is equal to 0, चलो, यह वादा स्वाम है, अभी एक आया थी इसके जेशा, 2x square, minus 2 root 2x, plus 1, is equal to, जुरापकी टेक्स्बूक में, completing square type example, चलो, क्या होगा बैई, 2x2, बरबरे, उसका splitting करो, splitting करो, एक करने से, root वाला है, तो 2 का splitting क्या होगा बैई, root 2, multiply root 2, और यह दोरोगा addition करो, 1 root 2, plus 1 root 2, 2 root 2 हो गया, या लगी यह भी complete इंच, अगर आप देखो, तो perfect square, प्राइड ओंगे लेग, इसके जैसे, बट, splitting कर्दों के तो चलेगा, तो क्या हैगा बैई, 2x square, minus root 2x, minus root 2x, plus 1, is equal to, 0, होगा, चलो, यह दोरो में से common निकाल होगा बैई, root 2x निकलेगा, तो bracket के अंदर क्या हैगा, बैई, x minus 1, आएगा, sorry, root 2x minus 1, यहाँ से आपने root 2 निकाला, यहाँ पर एक root 2 बचेगा, यहादि के क्या रहेगा बैई, root 2x minus 1, चलो, से जीजर से minus 1 निकलेगा, तो root 2x minus 1 is equal to 0, तो इसके दोग हेक्टर आए, root 2x minus 1, root 2x minus 1 is equal to 0, therefore, x is equal to 1 upon root 2, यहाँ पर भी, x is equal to, कितना होगा बैई, 1 upon root 2, यह splitting method कर डाले, बट यह perfect square आपको पता चलों के, अपर दोजों splitting सेम आए, यह perfect square प्राइडों भी अले, तो इसके जैसे भी हम लोग कर सकते, कैसे कर सकते हैं, बैए, डिवह ऐसे लिखेंगे, यह 2x square है, लाइक देखो, यहाँ पर गया था, 16x square, तो 16 का square root आप नहीं दर लिखा था, 4x square, यहाँ पर 2x square है, तो क्या लिखोगी, यह भी लिखोगी method, कब है यह root 2x bracket bar square, लिख सकते हैं, 2 का square root नहीं निकल सकता, बड़ उसका square root क्या निकलेगा, root 2 निकलेगा, यहाँ रूट 2x square, minus 2, into root 2x, into 1, plus 1, bracket bar square, is equal to 0, लिख सकते, k square minus 2m e plus b square, तो क्या लिखोगी, root 2x, minus 1, bracket bar square, is equal to 0, तो root 2x, minus 1, root 2x, minus 1, is equal to 0, दोनों answer से माइंगे, x is equal to 1 upon 1 root 2, या पर भी x is equal to 1 upon 1 root 2, आगे, कोई दूमें चड़ करो, answer क्यास आने वाला है, आपका, सेम ही आने वाला, ओर आङे वाला, वाला है, ओर वी एकर्शा, लिखोगी वाला है, मैं है, वाला है, याल tempo क्या है, लेगो 4x square 4x square plus 4 root 3x plus 3 is equal to 0 चलो यह वाला sum है क्या राना है root में देखो पहले तो यह चेट करो क्या करके राना है addition करो के 4, 3, 4, 12 देखो root में क्या राना है आप लोगों को 3 लाना है क्या लिए 4 का च्क्रीडी क्या होगा 2, 2 जा और 3 का स्क्रीडी root में लाना है तो क्या लेना पड़ेगा root 3 multiply root 3 तो इसका स्क्रीडी क्या करोगे with addition carnage 4, root 3 तो 3 कौन सा लेना पड़ेगा 2, root 3, 2, root 3 लेना पड़ेगा, अब ज़रा सोचो, दोनों स्प्रिदिंग सेम आये, यह वाली मेत्रड रख सकते हैं, कर सकते हैं, पर्फेक्ट स्प्रेर वाली मेत्रड, तो इसका जानी हैं यह, पबाइट 2x, ब्रेकें पार स्क्रेर, फिर प्लास यह दो प्लास, 2, इंटु ब्रेकें सब्सक्राइब, आपना तो 3 है, तो 3 का हमें स्क्रेर रूट लिखना है, लाइक देखो इंटर 1 था, तो 1 का स्क्रेर रूट 1 ही बनता है, बट 2 का स्क्रेर रूट 2 बनेगा, 3 का स्क्रेर रूट 3 बनेगा, 5 का स्क्रेर रूट 5 बनेगा, 7 का स्क्रेर रूट 7 बनेगा, यह आपर क्या रखेंगे यह रूट 3 प्लॉस क्या होगा वे रूट 3 प्रेंट बास वेइस रिवर्टु जिजीनों आप अगर इचाब होती है तो इसकी तर श्क्रिडी मिंदी कर सकते हो क्या मनेंगा वे तो रूट 3 तो रूट 3 इस बिदी क्या बनेंगा तो आप परफेट स्क्वेर ट्राइनोमियल से जाओगे, clear? तो चाहँ, इसका क्या मनेगा है, 2x plus root 3, bracket bar square, is equal to 0. इसके दो थेक्टर बनेगे, 2x plus root 3, 2x plus root 3, is equal to 0. therefore, x is equal to, क्या मनेगा, plus root 3 एक्टो, minus root 3 एक्टो, इसके दो, x is equal to, क्या मनेगा, बैए, plus root 3 एक्टो, minus root 3 एक्टो, वो ग्या है, सर्द, कर सक्तियों एसे, क्यों नहीं कर सक्तियों? क्यों एक्यों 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 एक्यो आप हेडिंग डालों बडे राइटिंग में जण्रल फॉर्मूला । कि बडबरे पहले मैं जुग बोलूं बड़े राइटिंग में हेडिंग डाल दो उपर जन्रल फर्म्यूला सामाने सुपर चलो मैंने फर्स्ट हेडिंग डालो सब्सक्राइब कर róla डालो ओको पल्वीम्यूल डालो जन्रल फर्म्यूला सो ओकडिक क्सक्राइब कर दो जन्रल फर्म्यूला ज्न्रल द्यान रको गे इसमार बड़मे गेरेंटेज जनरल फर्मिला का सम आने वाला ही है और करके लिखो और कैसे कैसे क्वेशन आ सकते लिखो दूसरा कभाई find the root of following quadratic equation by quadratic formula quadratic formula और करके लिखो और find the discriminant of the following quadratic equation following quadratic equation and discuss discuss the nature of the root फिर देखो आपकी टेक्स्बुक में page number 91 निकालो exercise 4.4 उसके first number का जो heading है वो भी आप लिखोगे page number 91 निकालो exercise 4.4 निकालो उसके question number 1 का जो heading है वो heading भी आप टाल दो कभे find the nature of the root of the following quadratic equation nature फिर if the real root exists find them ये heading डालो याल कि सारी चीज़े इसके अंदर आज है चला शुराएं तो ये एक पूरा general question ने बना दिया वियापर खास ध्यान दील लगा कर काम करेंगे क्योंकि student paper के अंदर कभी कभी क्याम होता है एक equation देंगे एक मर्क में discriminant find करने का sum आएगा यानिकि D is equal to blank तो आप आप discriminant भी find कर सकते हो second number उसके nature कैसे है वो भी find कर सकते हो क्यार कि एक ही sum के अंदर हमने सारी चीज़े add कर दी बरबर है कभी paper में आया कभी the root of the quadratic equation 2x square plus x minus 5 is equal to blank कभी वापर root कैसे होगे वो आप कम लिक पाओगे तो उसके लिए पहले आपको discriminant find करना पड़ेगा तो student जब भी हमने first video में theory चलाई वापर मेंने आपको एक theory लिखवाई थे कभी discuss the nature of the root of quadratic equation from the value of a discriminant d कभाई discriminant की value के उपर से quadratic equation के रूजराख उसको device कर लेते remind कर लेते फर्स्ट नमबर था if d greater than zero positive answer I then the quadratic equation have a real and distinct rule second number if d greater than zero but d is a perfect square number अब खाजया नकोगे define करने के बाद अगर positive answer आये तो सबसे पहले आपको क्या सोचना आपका answer one four nine sixteen twenty five thirty six यानिके root निकल सकता हो तो वापर nature के बारे में क्या लिखना पड़ेगा हम लोगों को rational root लिखना पड़ेगा समझ गए क्यानिके पहले rational root के बारे में सोचोगे और अगर perfect square नहीं है तो nature के बारे में क्या लिखेंगे real and distinct root clear थर्ड नमबर था d is equal to zero हो तो पड़ेडिक equation के root कैसे होगे बैए real and equal root ऐसे डाइब के जो root है इंको क्या बोलते है student repeated root भी बोलते है क्या बोलते है बैए repeated root और each root की value कितनी बनती है बैए minus b upon 2a और थर्ड नमबर d less than zero i तो पड़ेडिक equation को कोई भी root नहीं मिलेगे इसलिए ध्यान लखोगे negative answer आए तो alpha और beta find नहीं करोगे अब अपना सारा काम छोड़ कर बर्ड के उपर द्यान रखोगे कभई ऐसे पेपर में सब आया गभई find find the root of quadratic equation by quadratic formula by general formula by Shrider's formula ते सभी के अंदर कैसे पुरी method खरेगी बराबरे like first number हमारा question है कभई 2x square plus x minus 4 is equal to 0 फर्स question है हमारा कभई 2x square plus x minus 4 is equal to 0 देखो ये equation को अगर आप splitting method से solve करने जाओगे नहीं होगा splitting method से solve करने जाओगे नहीं होगा तो इसलिए general formula method बनी समझे कभई कुछ equation ऐसे है जो आप splitting method से factorization method से solve कर सकती नहीं हो देखो या पर plus minus है आपके जीवाद में होता होगा क्यों ये general formula method बनाई अरे भाई अभी नजर करो देखो plus minus है आपको सप्रक करके रहा है फोर फूजा एक एक का स्प्रिटिंग करो वर्फ आए कभी भी वर्फ आने वाला नहीं है कभी पोर फूजा एक पोर में से टू गया तो टू आए समझ गये ना एक्सराप के अंदर्दी से इतना लिखा हो कभी कोई मैथड नहीं लिखी है तो पहले सोचों कि अगर स्प्रिटिंग नहीं होता है तो आप जनरल फर्मिला से करो और मेरी मानों मेरी मानों तो जनरल फर्मिला थोड़ी लबी मैथड है बट स्प्रिटिंग से एक दम इजी है स्प्रिटिंग से कैसी है एक दम ही जिगलती होने के चांसी जीरो है समझ गए तो सबसे परस्ट क्या करें बॉड़ के ओपन ज्यान लखोंगे फर्स तो सब अच्छे से समझेगी कभे हमें सब कैसे करना है कुछ लोग कराएंगे शॉर्टकर्ट में हमें ऐसे नहीं करना है पूरा सम स्टेप पा स्टेप कंप्रीट होना चाहिए चलो जो समसे फर्स रब्लों क्या ज़िके के ये जो इक्षान है उसको क्या करेंगे ए इस प्लस देखिस प्लस देखिस इक्वर टो जिरो जो भी इक्रेशन है उसको हमें स्टांडर्ड वांके साथ में कंपेर करके ए बी और से की वैल्यू लिखे डाइरेक्ट कोई काम नहीं करना स्ट्रट प्लियर ना चला तो क्या मिलेगा तू दी सिक्वार्ट प्या मिलेगा नहीं यहां बहुत है तो रख प्लास हो तो प्लस ल क्या मजें तबहें , –4 एक्स्वैर का कोफिश्ट अ एक्सकाा कोफिश्ट में कंपेिश्ट में कांफिश्ट प्लस ट्रहे है वह क्या करेंगे डिस्क्रीमिन perfect करेंगे उसका फ्र्विला मांक साथ ब्सक्यार दी इस एक्वल तो ब्सक्यार बिसक्यार माइनस 4ac is equal to your value again say 1 square minus 4 a a yarni 2 or c yarni a minus 4 अब देखो student यह से आपके घल्की होने के चांसे इस वो सकते हैं थोड़ा द्यार नहीं रखोंकि तो घल्की हो जाएगी देखा वान का स्कार्प सपोज आपका B negative हो यहाब तो B positive है बड़ सपोज आपका B negative हो तो B उसका square always positive होगा यहाब का square इतना होगा 1 अब यहाँ पर आपको ध्यार लखना है यहाँ पर आपको ध्यार लखना है कब एगर plus or minus के आपके घरवड़ी कर दे पूरा समगर इसले क्या द्यार लखोगे जब आपकी C वाली term negative हो मैं जो बोल रखो अच्छे से सुनो जब आपकी C वाली term negative हो यहाँ आपकी C वाली term negative हो यहाँ पर आपकी C वाली term negative हो यहाँ पर plus लखतो बाकी का बढ़ी प्लाइब आपके करो क्यों बहीं तो इतरको minus minus क्या हो जाए कभी plus clear जड़की क्या द्यार रखेंगे अगर constant term c वाली term negative है यहाँ पर plus का तो अब बढ़ी प्लाइब आपको पूछाए को बढ़ी प्लाइब आपको पूछाए तो बढ़ी दिस्क्रिमित आपको बिल गया प्लाइब आपको बिल गया तो इसे पूछाओ दर नेचर अप दरू अपको बढ़ी प्लाइब इकुएशन जब भी पॉसेटी वाई सबसे पहले देखना आए तक भी यह परफेक्ट स्क्वेर है कि नहीं यानि कि इसका रूट निकल सकता है कि नहीं निकल सकता है वो रूट केट का निकल सकता है मैंने आपको 1-200 वाले नंबर दिख्वा दिये वाल, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100 लिख्वायर उनमें से आपका ने दो क्या लिखेके यह परस नुमर ओप्षन लागू पड़ेगा यह दी ग्रेटर दें 0, 100 पाटेटी इक्वेश्चान पाटेटी इक्वेश्चान है यह रिखेंगे अगर क्या होता लाइद यह खास यह पक्ता है नेचर, पेपर में नेचर की ब्लेंग आए, डिस्क्रिमिंट पाइड करोगे आपको नेचर पता चल जाएगा अगर परफेट्स क्यारों ता 33 के बड़ेवी 33 सोता दिधर क्या लिखते है यह पाइड है तो रूट फाइंट करने ही नहीं है, वाजिल की वारे तोही फाइंट करने है चलो क्या फाइंट करेंगे। आलफा is equal to minus b plus root d upon 2a, beta is equal to minus b minus root d upon 2a, यह formula है, root find करेंगा, यह alpha, दूसरा concept है, beta, चलो इसमें value रखे, is equal to, चलो b, कितना है नहीं, 1, तो क्या हो जाएगा नहीं, minus 1, अब देखो, b की value negative हो, तिया पर positive हो जाएगा, वो बात में सुचेंगे, 1 ले रखेंगे यह plus root d, यानि कि इतना है का, root 33 upon 2, into, e की value कितनी है, पैक 2, पहले यह वाली साइट कुरी पर तो फिर माजुवाली करो, तो क्या हो नहीं का, minus 1, plus root 33 upon 4, यह आगा एक root बन गया, clear, यह आपका answer आगे हो, समझ्या है कि नहीं है, बराबरे, बर कुछ समय से है कि simplify होता होता तो करना पड़ेगा, यह आपर देखो कुछ भी common निकलता कि यह आपका answer, और यह आपर आप छोड़ दोगे, सबोज कोई समय समय सा है, जिसमें common निकलते हैं, बटा common नहीं निकलते ह यह आपका answer चोड़ दो कि तो सिथ, वन हाप हमारे को कर दो होता, बट अगर आप होसिया हो, ब्रिल्यांट हो, तो करना है, वो बाद में देखेंगी, चलो, यह आपर भी से इसके जैसे, value रगते तो क्या होगा, मैं, minus 1, 6, plus की बढ़े पी आपका क्या रगाना है, minus root 33 upon 2 into 2 is equal, क्या मना है, minus 1, minus root 33 upon 4, यह आपकी कोंसी formula हो गया है, कोंसी method हो के स्टुड़न, general formula method, बोलो कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, clear, इसमें बहुत सारे देखो, एक तो discriminant का MCQ आगिया, बराबरे nature वाला MCQ आगिया, बराबरे और भी root point कर देखेंगी, लेख़़ा लोब आप लि आप जाप़ोगोगोगगोगोगगोगगोगगोगगोगगे लेख़गगोगगगोगगगोगगगगल है, क्या हुआ। संपो समझो और करो समझ गया ना दिल लगागर काम करना क्योंगी गयरंटेट बॉर्ड की एक्जाम में क्वाडेडिक फॉर्मिला का समझ आने वाला ही है और जबी नवरे पड़े इसकी प्रेक्टिस करती रहने हैं और जबी नवरे इसकी प्रेक्टिस करती प्रेक्टिस करती रहने हैं जबी नवरे इसकी प्रेक्टिस करते रहने हैं एक तो पूगय बैंडर हो, जयुआ थुपमागर हो, जयुआ जयुआ हो एक तो भी के ओल्विशोग उने आपको का तो ये बैंडर हो डिजुआ हो, भी की बैंडर जयुआ हो, जयुआ हो, जहां होगा हो. तब तब में कुई शो जीटाओ, 4x2, plus 4 root 3x, plus 5 is equal to 0. चलो भूगे आदे हां तक? चलो भागे बड़े, नेक्स सम करें, चलो आपी मेरे साथ में थोड़ी थोड़ी प्रेक्टिस करते जाओगी, बागे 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 साथ में करें, आपको पोपन बना दूगा, बट उड मत जाना होगे, समझ गए ना? चलो, सबसे फास क्या देमें थोओ, पोड़ी थोड़ी में सेग्स, x square plus bx plus c is equal to 0. चलो, a is equal to कितना हैगा भई? 4. b is equal to कितना हैगा भई? 4 root 3. और c is equal to कितना हैगा भई? 5. आगया, पढ़े value लिखो. चलो, अब क्या पहीट करेंगे? इसका फर्मिला रखो. d is equal to b square minus 4ac is equal to 4 root 3 square minus 4 into 4 into 5. चलो, अब जरा square करना पढ़ेगा यह मैंने सिखा हैगा तुम भी बीट से सिखा देता हूँ. कब इसका square कैसे करें? 4 root 3 है, तुम पहले बार बार एका square करो. 4 का square कितना? 16. और अंदर बारे से सिखा मुल्टिप्लाइक करो. तुम पहले 4 का square 16, 16, 3 जा, कितना होगा बे? 48 होगा? माइनस, चलो, 4, 4 जा 16, 16, 3 जा 80. चलो, माइनस करो दोनों का, 48 में से 80 को माइनस करो. कितना आएगा बै? माइनस 32, आता है माइनस 32, अब क्या होगा? थोड़ा ध्यार लखना है, गलती से आलफा बीटा 5 नहीं कर लेना है, देगा दीग मी नहीं कर सकते हैं, गलती होगा, क्या लखना है, गलती से आलफा गूलफा दीदर लाउनस दीदहत्यार है, हेर गहार रखना है इसको कोई भी रूट नहीं मिलेंगे फिर गलती से अल्भा और विटा का फर्विला मत रख देना समझ गए दे नेगेटिव आये वाज से हमारा संट खतम हो गया आगे बढ़ना ही नहीं है क्लिया वाबर संट आपका कंप्लेट ये नेचर हो गया अटमे नेचर कैसा है इसका कोई भी रूट हमें मिलने वाला नहीं है क्लिया स्टुरंट एक काम करते हैं आज सिर्फ की एक दोसम रखते हैं कल की वीडियो में हम लोग बहुत सारे संट करने वादे हैं क्लिया आजीता रखे गुडबाई स्टुराइब